नमस्कार जय जोहर संगवारी हो आप मन देखा थो 36 गर्तक मैं हो आप मन संग पूजा शर्मा मुर्शंग महें मुर्श सहयोगी मयंग ठाकुर संगवारी हो आप मन देखा थो हूँ पीजु में लिखा है देश किसका यानि देश काखर हो या है उचार जून के जिन ये वाद के फैसला हो जही कि एदारी देश काखर हो ही केंद्र में काखर सत्ता सरकार होने वाला है विश्व के सबसे बड़े जो महापर्व है लोकतंत्र के महापर्व जो है देश में अब वो अपन अंतिम पढ़ाओ मा पहुच गी है वेखर संगे संग जिन बीजेपी और कॉंग्रेस और बाकी जिन रास्टी अदल है तेखर मन के भी सुबुगाहट बढ़ गे है कि भाईया एदारी का होने वाला है अब का होने वाला है तो खेर चार जून को ही पता चली संगवारी हो लेकिन हमार 36 गड़ में का हो थे एक हर बारे में विशलेशन करके हमन आप मला जरूर बताबो तब सबसे बड़े जिम बात है यहाँ पर एदारी के जो लोग सभा चुनाओ है काफी सारा तरीका से अगर देखन तो बहुत नया पन है बिजेपी और कॉंग्रेस जुरू जन अपन नवा चेहरा ला यहां बहुत नहीं होए लेकिन वहां कॉंग्रेस ला मिलिस करा रही हार तब सब माना तरी से कि भाईया आप तो हार मिल गए कैसे उबर ही कॉंग्रेस काबर की लगातार फूट देखेल मिलिस आपसी कला देखेल मिलिस लेकिन कॉंग्रेस जैसे 27 26 इसे रणनिती बने इसके बिज बिजेपी एदारी भले ही जीत के ओकर इन सीट मनमा रिकॉर्ड काफी पुराना होई कोनो सीट मा बीस साल ले जीता थे कोनो सीट मा पचीस साल ले जीता थे लेकिन एदारी कॉंग्रेस जो है एमा सेंद मारी करे में करीब करीब सफल नजर आ थे जिन हिसाब से आकलन निकल क्या थी कौनों दिगगजे और कोंसा सीट में बीजेपी के मुश्किल बढ़ा देहें कॉंग्रेस इमा बात कर वो मयंक आप मंद से में सीधा सवाल लेना चाहता हूं कि भई एदारी जो कॉंग्रेस से तेना आर वो पार के लड़ाई लड़े हैं काबर की कॉंग्रेस के पास अब 2023 में सटा पलड़ी है मोदी लहर ला हमन देखा था न ता एदारी भी इतना विश्वास हो गए बीजेपी वाले मला की भईया मोदी लहर चल ला थे हो मोदी लहर में तो हमन गंगा नहाले बो लेकिन जो कॉंग्रेस के रणनीती एदारी है रणनीती है बीजेपी बरक का ज्यादा संकट देश आबित हो थे आप मनकत का कुछ समझपावत हो बिल्कुल पुझा आप एक लाइन बोले हो जो की कांग्रेस के पास खोयबर कुछ नहीं है काबर के उमन सत्ता सरकार लग हो चुके है वही अतना बड़े मेजार्टिक से जीत के आना सरकार चलाना पा तो कहीं न कहीं कांग्रेस जो है 36 गल के 11 सीट पर बहुत दमदारी चुनाओ लड़े हैं हम देखे हैं के कांग्रेस में चाहाब उपेस बगेर राजनादमां भले चुनाओ लड़ा तरीज लेकिन पहले पहला चरण के चुनाओ में अपन राजनादमां फसे रिज लेकिन पहला दूसरा चरण के बाद पूरा 36 गल महल बनाद दिखी से एक रहा बात करन तो भई कवासी लखमा दादी है जो आज तक अभी चुनाओ नहीं हारे बस्तर्व से उलत चुनाओ लड़ाई से जो कांग्रेस है बल्कि कांग्रेस वहां पर प्रयोग कर इस कांग्रेस वहा पर कवासी लखमा पर दमदारी चुनाओ लड़ाई समद देखें कवासी लखमा प्रचार बर भले उतना नेतामन नहीं पहुंचे लेकिन कवासी लखमा जो आकिला युद्धा के तरीका से पुरु चुनाओ लड़ाई करत दिखी इस कभी मोदिक खिलाब बयान दे ते कभ जोषिबत बड़ायत भी काहँ करें वहीं दिखे कॉर्बा सीट वर कोर्बा सीट लिए ब्रेन दिखोष कांत पनीकार अंपर ब्रॐ कि लिए फोड़ाई ऑं चुनाओ लड़ाय पर बहूंचें कवेज़ेगारें को लुए सबसे कम अंतर से जो कांग्रेस प्रत्यासी तो वही प्रत्यासीला दुबार आयदारी फिर से कांग्रेस सबसे चौकाने वाला जो सीटे पुझाए में बात करना जरूरी है महाँ समून सीट में जब बीजेपी आवहां के साहू जो सांसा दरीज उका टिकट टाटे चुनिला साहू के तो वह सीट में कांग्रेस जो साहू समाज के दिगए नेता है पूर ग्री मंत्री ताम रदा साह साहू समाज के वोड बैंक है कहीं बीजेपी ले नुक्सान पहुंचात हुए दिखा थे जो भीतर खारस खबर आदे साहू समाज के बैटकी लगातार अलाग अलाग छेकर में होत रही है और यही वजाए कि जब प्रधान मंत्री मोदी है जब 36 गर्ण के चुनाव पर चार कांग्रेस बहुत अच्छा रणिदिक साथ काम करें तावरदा साहू लाग तो भई माजवन भेजे है और दुर्ग में भी राजन साहू चुनाव लड़ा है तो राजन साहू भी वहां पर अच्छा टकर देथी दिखे तो कहीं ना कहीं बीजेपी जीसे 2019 में चुनाव के जो है चारों तरफ से घेराबंदिक कर दे है बुजा बिलकुल अवेक सबसे महत्वपून जेन सीठ है जेकर बारे में शायद भुला गे है मयंखा बताए बार में आप मलब बता देतों राजनांद गाहों के जो सीठ है भुपेश बगेल यहां से चुनावी मैदान में उतर है एकर साथ साथ जो नजर है जेन सीठ मा उसीठ है सरगुजा के काबर की जो चिंता मणी महराज है ते नेदारी बिजेपी वर भारी मुड़ पिरवा उचिंता बन गे है भाईया एकर से ती कहा थो संगवारी हो कि यह मोराकलन नहीं है जेन हिसाब से लगातार हो पाल अगर तोर में भाउना है कि बही मोला इस्थानिया जो लोगा नेते खर अगर मोला सेवा करना है तो यह तरह से काबर पार्टी के दल बदल था जाने कोई एक पार्टी के लिए विश्वास पात्र नहीं हो सकते ओपार्टी में जावें जेन हतोल टिकड़ दी तो यह जो भ घड़न की पत्रकार है कि बहुत आरोप मन से भी जादा होगे जब विजेपी जीटा थे लेकिन आकलन गहां थे जन इस्थानी जानकारे पंडी थे राजनितिक पंडी तो जिन पत्रकारे तेञाइं अब गलती हरे कि अती उत्सा हरे यह देखना काफी रोचक होई आउ जैसे कि महासमुन के बारे में आप मनला बते ही से जब देख्था नहमन जब समाज विशेष के बात होते तो जैसे समाजिक व्यक्ति है जिनको एक विशेष समाज से जुड़े होते तो ओह एक और अपन न कारो ए भी निकल किया इस संगवारियों महासमून मा की जिन साहु नेता है बिजेपी के तेनों मन हा भीतर खाने कॉंग्रेस ला वोट दे है इसे हमन नहीं कहा था ना इसे जब वहाँ पर से चौपाल करे हा ना जो पत्रकार है तेन मन बते इसे कि उकर मन के लिए समाज बह चुनाओ से पहली यानि कि वोटिंग से पहली बैटका करते हो बैटका करे एक बात का करते हो जम्मो अपन समाजिक लोगन मन ले माफी मांगते कि भाईया मैं आपमन बर कुछ हू करनी सके हूं लेकिन विश्वास जिलातों कि एदारी अगर आपमन मुलत जिता हूँ तो मै बार इसे हो है कि महासमुन लोग सभा में महिला प्रत्याशिल अचनवी मैदान मा उतारे गए है अब भई एक कोती समाज है कोती धर्म है कोती चेहरा है और एक कोती मुद्दा है अब चारों में से काकर उपर 36 गड़ के जनता मुहर लगा है एक बात के जो फैसला है चार जू महा कवरेज दिखाई आप मला 36 गड़ तक हा तब बने रूह और बताबों कि एदाजी जो आकलान अनुमान है उका कुछ कहा थे जानकारी के साथ आप मन से में विदा लेना चाहत हूँ जै जोहार नमस्कार झाले के जाप्र